सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज हम आपको SBI net banking registration के बारे में बताएंगे कि आप लोग घर बैठे ही एसबीआई का रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन सिर्फ पाँच मिनट में कर सकते हैं और आप लोग यूज़र आईडी कैसे क्रिएट करेंगे, पासवर्ड कैसे क्रिएट करेंगे और अपना प्रोफाइल पासवर्ड कैसे बनाएंगे, सारा कुछ हम इस वीडियो के माध्यम में लाइव करके आपको दिखाएंगे। तो आप हमारे वीडियो को स्किप ना करते हुए स्टेप बाय स्टेप सारी प्रक्रिया को देखें और समझें। तो हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर आते हैं, वहाँ पर गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। जैसे गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हैं और सर्च बार में हम लोग एसबीआई टाइप करेंगे। जैसे एसबीआई टाइप करते हैं तो कुछ इस तरह का एक पेज ओपन होकर आएगा। तो हम लोग पहला स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो लिखा हुआ है उस पर क्लिक करेंगे। आप देख रहे होंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आता है जिसमें personal banking, YONO SBI corporate banking दोनों चीज़ें खुल के आती हैं। तो हम लोग यहाँ पर पर्सनल बैंकिंग पे लॉगिन सेक्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे हम लोग क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज ओपन होकर आता है। तो आप देख रहे हैं ऊपर टॉप में कंटिन्यू टू लॉगिन लिखा हुआ है, तो हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे कंटिन्यू टू लॉगिन पे। जैसे ही लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने एक इस तरह की विंडो ओपन होकर आएगी जिसमें आपको यूज़र नेम, पासवर्ड, कैप्चा डाल करके रखना है अगर आपके पास पहले से है। पर हम लोग नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, न्यू यूज़र के लिए नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं नेट बैंकिंग के लिए, तो हम लोग न्यू यूज़र पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे एक पॉपअप विंडो खुलेगी, उसमें पूछेगा कि आपके पास कोई किट है या ब्रांच से मिली है, तो हम लोग ओके करेंगे। उसके बाद में एक नया टैब ओपन होकर आएगा, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन पे। यहाँ पर ओके करते हैं, एक नया टैब ओपन होकर आ गया। यहाँ पे लिखा हुआ है न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन, क्योंकि हम लोग नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो यहाँ पे new user registration as it is बना रहने देंगे। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो इसमें न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन के लिए सारी डिटेल फिल करे मांगेगा, जैसे account number, CIF number, branch code, country, registered mobile number. Branch code है, आप लोग यहाँ गेट ब्रांच नेम जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ब्रांच कोड पता चल जाएगा। ये सारी चीज़ें आपको भरनी पड़ेंगी। फैसिलिटी रिक्वायर्ड में लिखा है सेलेक्ट ट्रांजैक्शन जो लिखा हुआ है यहाँ पे, इसमें तीन चीज़ें आती हैं जैसा कि आप लोग देख रहे हैं।
यहाँ पे full transaction rights, limited transaction rights, view rights. हम लोग फुल ट्रांजैक्शन राइट्स पे करेंगे, जो हम लोगों का लेन देन होगा सारा कुछ कर सकते हैं, सारी चीज़ें। तो हम लोग यहाँ पर सारी डिटेल स्टेप बाय स्टेप हम लोग फिल करेंगे। अकाउंट नंबर फिल करेंगे, सी I F number हमारी पासबुक पे प्रिंट होगा, ब्रांच कोड भी पासबुक पे प्रिंट है, सारा कुछ हमारी जो एस बी आई की पासबुक मिली होगी उस पर प्रिंट होगा। अब हम लोग ब्रांच कोड प्राप्त करने करेंगे तो गेट ब्रांच नेम पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे लोकेशन डालेंगे जहाँ पे हमारा बैंक है। ये देखिए शाहजहाँपुर अल्लाहगंज आ गया, इसका ब्रांच कोड ग्यारह एक सौ इक्यासी है, तो आपके पासबुक पर भी ये दर्ज होगा। तो हम लोग इसको बैक करेंगे और वहाँ पर ब्रांच कोड फिल कर देंगे। हमने सारी डिटेल फिल कर दी है। उसके बाद हम लोग सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। सारी डिटेल हमारी फिल हो गई है तो हम लोग सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने एक enter the one time password OTP मांगेगा। जो हमारा मोबाइल नंबर रजिस्टर है मेरे अकाउंट में, उस पर हमारा मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर ओटीपी एंटर करेंगे और उसके बाद कंफर्म करेंगे। हमने ओटीपी एंटर कर लिया है और उसके बाद हम लोग कंफर्म बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे कंफर्म बटन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जिसमें लिखा है I have my ATM card online registration without branch visit. मतलब है मेरे पास एटीएम कार्ड है, मुझे ब्रांच जाने की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर लूँगा। नीचे वाला है I do not have ATM card activate by branch. अगर आपके पास एटीएम नहीं है तो आप ब्रांच जाके एक्टिवेट करेंगे, पर मेरे पास एटीएम है तो हम लोग उस पर क्लिक करके सबमिट करेंगे। तो देखिए मेरे सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। मेरा पहले दो कार्ड थे, तो एक्टिव कार्ड ऊपर आपको शो हो रहा है, उसमें एक्टिव लिखा हुआ है, नीचे वाला क्लोज कर दिया गया तो क्लोज शो हो रहा है। तो हम लोग यहाँ पर एक्टिव कार्ड पे अपने कार्ड नंबर पे वहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग क्लिक करके सबमिट करेंगे, जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो डेबिट कार्ड जो वैलिडेशन है वो सारा कुछ शो होगा, आ, आपका कार्ड नंबर शो होगा। आप वहाँ पर कार्ड होल्डर नेम डालेंगे, पिन डालेंगे, पिन जो आपने बनाया है एटीएम का वो डालेंगे, वैलिडिटी एक्सपायरी डालेंगे और उसके बाद में प्रोसीड करेंगे। तो हम लोग जो हमारी डिटेल दी हुई है हमारे डेबिट कार्ड पे वो हमने फिल कर ली है। उसके बाद हम लोग प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोसीड बटन पे हम लोग क्लिक करते हैं इस तो हमारा लिख के आएगा your debit card validation is success. जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मुझे एक रेफरेंस नंबर भी मिल गया है।
तो ये हमारा लिख के आ गया। इसके बाद में ऑटोमेटिक ही ये पेज हमें दूसरे पेज पर रिडायरेक्ट कर देगा। देखिए जहाँ पर हमें अपना लॉगिन यूज़र नेम और पासवर्ड सेट करने के लिए मांग रहा है। आप यहाँ से अपना यूज़र नेम बना सकते हैं, लॉगिन पासवर्ड भी बना सकते हैं। तो हम लोग अपना यूज़र नेम बनाएंगे और इसके नीचे दिखा है चेक यूज़र नेम अवेलेबिलिटी। जो यूज़र नेम बना रहे हैं इस पर क्लिक करेंगे, अगर वो यूज़र नेम अवेलेबल है तो आप लोग आपको यूज़र नेम अवेलेबल शो कर देगा, अगर नहीं है तो नहीं का सिंबल शो करेगा। तो हम लोग यहाँ पे अपना यूज़र नेम एक फिल कर रहे हैं। उसके बाद हम लोग चेक यूज़र नेम अवेलेबिलिटी पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर हम लोग क्लिक करते हैं तो देखिए मेरा यूज़र नेम अवेलेबल है। तो हम लोग जो भी टर्म एंड कंडीशंस है उसको एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद में हम लोग एक न्यू लॉगिन पासवर्ड बनाएंगे। हम लोग लॉगिन पासवर्ड बनाएंगे। इसमें क्या रहता है, हमारी न्यूमेरिक डिजिट रहती है, अल्फ़ाबेट रहते हैं और स्पेशल कैरेक्टर रहते हैं। जैसे कि किसी का नाम मोहन है और तो हम लोग पासवर्ड बनाएंगे Mohan at the rate one two three four. इस तरह का पासवर्ड बना सकते हैं जिसमें हमारी सारी चीज़ें कवर हों। तो हम लोग new login password, confirm login password डाल लेते हैं। उसके बाद में सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट बटन पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा यहाँ पे जो यूज़र नेम और पासवर्ड हमने बनाया है वो सक्सेस का मैसेज हमें मिल जाएगा। तो हम लोग सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे सबमिट सबमिट बटन पे क्लिक किया तो लिख के आ गया successfully registered for internet banking. तो मेरा यूज़र नेम है और जो मेरा लॉगिन पासवर्ड है वो हमने बना लिया है। तो फिर हमको उसने मेन होम पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया और यहाँ पर कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे। हमारा यूज़र नेम और पासवर्ड हमने बना लिया है तो हम लोग यूज़र नेम और पासवर्ड यहाँ पर भरेंगे। उसके बाद में कैप्चा डाल करके लॉगिन करेंगे। तो जैसा कि देख रहे हैं हमने यूज़र नेम पासवर्ड डाल लिया है, कैप्चा भर लिया है, सारी डिटेल फिल कर ली है। उसके बाद हम लोग लॉगिन सेक्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही लॉगिन सेक्शन पे क्लिक करते हैं तो मेरे नंबर पर ओटीपी जाएगा। जो मोबाइल नंबर हमारा रजिस्टर्ड होगा बैंक में उस नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। आप लोग उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करेंगे। मैं ओटीपी फिल कर रहा हूँ और सबमिट बटन पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक किया, जो मेरा SBI net banking registration है उसका मेन होम पेज ओपन होकर आ गया है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं।
यहाँ पर ये देखिए माई अकाउंट्स, पेमेंट्स, ट्रांसफ़र ये सारी चीज़ें दी हुई हैं। बिल पेमेंट दिए देखिए दिया है, डिपॉजिट एंड इन्वेस्टमेंट दिया है, ई टैक्स, ई सर्विसेज, ये सारी चीज़ें, A T M card, e card, सारी चीज़ें आप लोग इसमें इस पेज पे देख रहे होंगे। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इंटर प्रोफाइल पासवर्ड, हमें एक प्रोफाइल पासवर्ड बनाना होता है। जैसे कि अगर आप अपनी ईमेल आईडी एंटर करते हैं, नॉमिनी एंटर करते हैं, तो वहाँ पर पहले प्रोफाइल पासवर्ड माँगता है। तो हम लोग अपना इसमें प्रोफाइल पासवर्ड भी बनाते हैं। तो हम लोग अपना प्रोफाइल पासवर्ड बना लिया है, हिंट क्वेश्चन भी डाल लिया है, उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं तो देखिए मैसेज आ गया है, your profile password has been set successfully. हमने प्रोफाइल पासवर्ड भी बना लिया है। उसके बाद में हम लोग go to account summary page पे जाते हैं। देखिए हमारी जो अकाउंट ट्रांजैक्शन अकाउंट्स की सारी डिटेल हैं वो शो हो रहा है। Account number, branch, available balance, transactions, सारी चीज़ें इसमें शो हो रही हैं। जब हम क्लिक here for balance पे क्लिक करेंगे तो देखिए जो भी मेरा अवेलेबल बैलेंस है वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो हम लोग व्यू नॉमिनेशन पे क्लिक करते हैं और पैन डिटेल्स पे। ये देखिए हमारा account number, C I F number, nominee registration, PAN registered, ये सारी चीज़ें इसमें शो हो रही हैं जैसा कि देख रहे हैं। और वहाँ पर ईमेल आईडी भी हमारी कॉर्नर पे शो हो रही है, इसमें प्लीज़ अपडेट करके लिखा हुआ है। ये देखिए साइड में आपको statement, know your CIBIL score, S B I reward, सारी चीज़ें हैं, आप लोग इसमें कर सकते हैं। तो अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।